MP Congress ने अपने social media platform पर परिणामो का final survey जारी कर दिया है जिसमें Congress ने इंडिया गटबंधन को 332 सीटे दी है जबकि BJP गटबंधन को 196 सीटे दी गई है Congress के final survey में क्षेत्रिय दलों को 21 सीट दी गई है साथ ही पोस्ट में लिखा गया है कि चार तारीक आ रही है नई सरकार ला रही है यह बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रही है मध्यप्रदेश Congress ने अपने social media platform पर परिणामो का final survey जारी कर दिया है हलाकि अभी एक चुराल बाकी है लेकिन फिर भी survey जारी कर रही है Congress और इसमें Congress गढ़ बंधन याने की इंडिया गढ़ बंधन जो है उसे 332 सीटे प्लस माइनस 5 यह बताया आ जा रहा है बीजेपी गढ़ बंधन उसको भी जो सीटे सीटों की संक्या है वो बताई गई है 196 प्लस माइनस 5 और शेत्रिय दल जो है उनको 21 सीटे बताई गई है प्लस माइनस 5 और 4 तारीक आ रही है नई सरकार ला रही है यह लिखा शेलेंद्र भधादोरिया भोपाल से समाधाता हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए है उनके पास चलते हैं और उनसे बात करते हैं शेलेंद्र बहुत अहरान कर देने वाला यह है पूरा सर्वे नजर आ रहा है क्योंकि अभी तो एक चुरण बाकी है अभी तो वोटिंग होनी बाकी है अभी तो केवल प्रचार की समापती होनी है और उसके पहले ही यह कॉंग्रेस का क्या यह अती आत्म विश्वास कहा जाए और जब नतीजे आएंगे तो फिर स्ट्रीट का क्या हो बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक कहा कि अभी आखरी चुरण का चुनाव परचार आप से कुछ देर बाद थमेगा और एक तारीक को बोटिंग होनी है और उसके बाद जो है वो चार तारीक की देर साम तक नतीजे आने है लेकिन मद्परदेश कॉंग्रेस बेहदा जो आपने का अती उर्पसा में नदर आ लिए जिस तरीके से उन्होंने अपना फाइनल सर्वे जो है सोसल मीडिया एक्स पर लिख दिया है और कहा है कि 232 जिसके आसपास जो सीटे है वो कॉंग्रेस जीतने जा रही है जबकि बीजेपी गटबंदने ने लगबक 196 सीटों का जिकर किया और अन्य दलों को 21 सीटे दी और साप सौर पर ये लिखा है कि 4 तारीक आ रही है और नई सरकार ला रही है देखिए मद्परदेश का विधान सभा चुनाओ का भी वो समय आपको याद होगा कि PCC के बाहर जो है वो कई पोस् लोग भी PCC से गायाब होते रहे थे तो हलाकि अभी देखिए आत्मिसवास दिखाना अच्छी बात है लेकिन अभी से इतना जाता आत्मिसवास जो कि अगर मद्परदेश के लिहाद से भी अगर मैं बात करूं तो कॉंग्रेस के तमाम दिगज नेता है वो भी ये कहते हैं 12-14 सीटे जीत रहे यहıs के पहले की बात करें जो आकड़े हैं उसके आधार पर जोगर बात करते हैं तो किवल आदि शीटे जीतने की बात करते हैं तो ऐसे में भॉलमत में सरकार की कदावा कॉंग्रेस हितनी यल्दी आखिकसे कर सकती है निया बग्का बीजेपी की प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ी हुई है निया जी बहुत स्वागत है आपका और आपने भी देखा होगा कि कॉंग्रिस ने इसे क्या कहा जाए कॉंग्रिस कह रही है कि हम तो सब्ता में आ ही रहे हैं चार तारीक का इंतजार कर लीजिए लेकिन अभी से उन्होंने अपना फाइनल सर्वे जारी कर दिया है देखिए मंगेरी लाल के हसीन सबने देखने से तो कोई नहीं रोख सकता कॉंग्रिस को और इस प्रकार से ही भविश्वानी कॉंग्रिस ने की थी विदान सबा चुनाओं में मध्य प्रतेश में अवश्यम आए थे वो हम सब के सामने हैं और नतीजे क्या आए अब जिस इंडिय एलाइंस के साथ में कॉंग्रिस पार्टी अपनी सीटों के दावे कर रही है वो है कहां पर बंगाल में मम्ता दीवी गुर्रा रही है दिल्ली में जिन केजरी वाल के साथ में हैं उनी केजरी वाल को गाली देने का काम ये पंजाब के अंदर कर रहे हैं मद्यतुदेश शत्यजगर और राजस्थान से पहले इनका सूपड़ा साफ हो चुका है पिछले दो टर्म्स में इस बार भी कोई आशा नहीं है तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई बड़ी बात नहीं है कि अगर कॉंग् करने ही यहां कि भार्ती जन्ता पार्टी नेन अपना नारा पहले दिया हूँ और भारती जन्ता पार्टी से भी जादा और जनता कि और से वास निकलके आइकि अपकी पार चार सो पास्टसक्व ने कर चल रही है और एंड ये का जो गटबंदन है भारती जनता पार्टी का वो चार सो के लक्षे को पूर्ण करने जा रहा है तीन सो सतर वाली भी बात हुई थी लेकिन वोटिंग तो इतनी हुई नहीं हर बूत पर तीन सो सतर वोट हमको हासिल करना है इसके परिपेक्ष में भी कुछ बाते होंगी कि इस पश्ट दिखेगा आपको जब चार तारिक को परणाम आएंगे कि जो वोटर्स निकले थे वो भारती जनता पार्टी के पकिश में निकले थे कई ऐसे पदादिकारी हैं जिनको मैं खुद जानती हूं कॉंगर्स पार्टी के जो स्वयम वोट देने नहीं गए है और जनता तो पूछ रही है कि जैसे पशली बार कई तमाम सारे मनीश तिवारी जैसे हो गए उन्होंने खुद नहीं वोट दिया था आप देखिए प्रेंट कर रहा है कि आमनीश तेवारी इस बार वोट देने जाएंगे कॉंगर्स पार्टी के आला नेता जो केंद्री मंत्री रहे जो सांसद रहे वो इतने हताश हैं कि स्वयम वोट देने नहीं जाते आप समझ सकते हैं कि जब कॉंगर्स का वोटर ही नहीं निकला कॉंगर्स का कारेकरता नेता ही नहीं निकला तो यह वोटिंग परसेंटेज जो कम हुआ उसका प्रणाम था पर एक तरफ पा वोटिंग जो है वो एंडिय के लिए हुई है यह आप कह रहे ही है मित्वन एहरवार साब कॉंगर्स के प्रवक्ता हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं उनसे भी बात कर लेते हैं मित्वन एहरवार साब इतनी जल्दी कि आचार तारिक का इंतजार कर लेते हैं आपने तो फाइनल सर्वे जारी कर दिया प्लस माइनस पांच सब्मित बता दिया कि घटत बढ़त पांच की हो सकती है यह आंकड़ा हमारा है लेकिन पूस्टर तो आपने विधान सभा चुनाओं में भी लगाये थे जी सारी चीज़ें हमने की थी लेकिन क्योंकि विधान सभा चुनाओं हार गए इसलिए हम प्रेडिक्शन करना अपनी बात कहना चंता हमारे समर्थन में इस बात को कहना और चुनाओं लड़ना कॉंगरेस पार्टी के अगर लोग निकलेंगे तो ये 370 प्लस हर बूत पर वोट बढ़ाने का इनका फॉर्मूला फली बूत होगा सच्चा ही जब कि ये है कि स्वयम भारती जिन्ता पार्टी के राष्ट्री अद्यक जेपी नड़ा कह रहे हैं कि हमें एक जमाने में RSS की जरूरत थी अब RSS की जरूरत नहीं है बाचपा सोयम सक्षम होने की वबाच के रहते नहीं जारी बाते वो इस बात को छुपाना चाहते हैं कि RSS का मूल कारेकरता अज घर पे बैठा हुआ है या तो उसने वोट दिया नहीं या उसने वोट की खिलाफत की या उसने अपने लोगों को नहीं बुलाया या वो चाहता था कि भारती जनता पार्टी हार जाए और जनता का भी कोई उत्सा भारती जनता पार्टी के प्रती रहा नहीं है क्योंकि इन लोगों ने जो जो वादे किये जो जो दावे किये उसको तो पूरा किया नहीं है साथी साथ कॉंग्रेस पार्टी ने सम्मिधान बचाने की जो बात कही और भारती जन्ता पार्टी ने खुल कर कि ये कहा कि 400 बार का नारा सम्विधान बदलने के लिए है तो इस कारण जो भाउजन समाज है जो सम्विधान का रक्षक समाज है उसने आगे बढ़ करके वोट किया है अपने बाबा साथ के दिये सम्विधान को बचाने के लिए भारती जन्ता पार्टी के लोग घर बैट हुए है चलिए ये एक आपने बड़ी बात मारके की बात आपने